ओम श्री वेंकटेशाय नमः। मैं professor S V S S Narayana Raju YouTube channel में आप सबका मैं स्वागत करता हूँ। प्रसिद्ध रामभक्त एवं राष्ट्र कवि मैथिलीशरणगुप्त द्वारा रचित साकेत के Navam Sarg से संबंधित और एक पद की व्याख्या आज मैं करने जा रहा हूँ। इस पद में उर्मिला अपने पति के वियोग में इतनी व्याकुल है कि उसे देखकर पारिवारिक जन भी दुखी हैं। वह अपनी सखी से इसी बात को कह रही हैं। किस प्रकार अभिव्यक्त किया है, सबसे पहले कवि के शब्दों में पद देखेंगे, पद के साथ साथ पद की व्याख्या भी देखेंगे। आली तू ही बता दे, इस विजन बिना मैं कहाँ आज जाऊं, दीना हीना अधीना ठहर कर जहाँ शान्ति दूँ और पाऊं। देखिए, सबसे पहले कठिन शब्द आप देखेंगे। आली अर्थात हे सखी, विजन निर्जन, जनशून्य, उपवन है, और अधीना मतलब परतंत्र, दूसरों के वश में, शोक के अधीन। अब देखिए इसमें आ, बिल्कुल प्रेषित पति का और विरहिणी उर्मिला कह रही हैं, हे सखी मुझे तो ही वही स्थान बता दे जो इस जनशून्य उपवन के अतिरिक्त हो और जहाँ जाकर मैं आज शांति पा सकूं। मैं दीनहीन और अधीन हूँ, अपनी इच्छा से स्वच्छंद होकर कहीं जा भी नहीं सकती। मैं शोक के वश में होकर इतनी निर्बल हो गई हूँ कि दूसरी जगह जाने में मैं बिल्कुल असमर्थ हूँ। मैं ऐसा स्थान चाहती हूँ जहाँ रहकर मैं दूसरों को शान्ति दूँ और स्वयं भी शांति पा सकूं। यहाँ तो मैं भी दुखी हूँ और मुझे देखकर सारे परिवार के जन भी बिल्कुल दुखी हैं। इस पद की विशेषताएं अब देखेंगे। उर्मिला स्वयं और दूसरों को भी शांति देना चाहती हैं। इससे यह विदित होता है कि इतनी विरह विह्वल उर्मिला के मन में सहृदयता किस प्रकार है, मतलब अपने परिवार के साथ भी उनकी सहृदयता इसमें दिखती है। बता विजन बिना में अनुप्रास अलंकार है। दीन दीना हीना अदीना में ध्वनि साम्य है। वियोग श्रृंगार रस प्रदान है।
और संस्कृत तत्सम प्रधान सरल कड़ी बोली भाषा का प्रयोग किया गया है। आली तू ही बता दे इस विजन बिना मैं कहाँ आज जाऊँ, दीना हीना अधीना ठहर कर जहाँ शान्ति दूँ और पाऊँ। बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।